Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. Mouthwash, आपने माउथ वॉश के बारे में सुना होगा। अगर आपने डेंटिस्ट को दिखाया है, कभी आपके मसूड़ों में कोई प्रॉब्लम हुई है, माउथ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हुई है, तो हो सकता है आपके डॉक्टर ने आपको माउथ वॉश रिकमेंड किया होगा। तो मैं आज के इस वीडियो के थ्रू यही बताने जाऊंगी कि माउथ वॉश क्या होता है और इसको क्यों किया जाता है, क्यों यूज़ करना ज़रूरी है माउथ वॉश, इसके क्या बेनिफिट्स हैं और साथ ही इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो के थ्रू हम लोग बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले जानते हैं कि माउथ वॉश क्या होता है। माउथ वॉश एक लिक्विड एंटी प्लाक प्रोडक्ट होता है जो हमारे माउथ में कोई भी जो बैक्टीरियल ग्रोथ हो जाती है, जैसे कि हम कुछ खाना खाते हैं उसकी जो लेयर होती है वो हमारे टंग पे जमा हो जाती है और उसके बाद वहाँ पे बैक्टीरिया डेवलप हो जाता है। तो उन बैक्टीरिया जो डेवलप हो जाते हैं वो टंग पे भी होते हैं, दांतों के बीच जब खाना फंसता है तो दांतों के बीच में भी ग्रोथ हो जाती है बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया की। और जब हमारे जो जिंजावा मसूड़ा होता है उनमें भी जब खाना फंस जाता है तो वहाँ से भी बैक्टीरिया की ग्रोथ होने लग जाती है। उन, उन जो बैक्टीरिया होते हैं उनको किल करने का काम करते हैं, यानी कि ये एंटी बैक्टीरियल एजेंट भी होता है, उनके अगेंस्ट काम करने वाला एक लिक्विड बनाया गया है, इसी को हम माउथ वॉश कहते हैं। तो सबसे पहले हम माउथ वॉश के बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। अगर आप दिन में दो बार माउथ वॉश का इस्तेमाल करते हो तो आपके मुंह से जो स्मेल आती है वो नहीं आएगी। ये बैड ब्रीथ में काफ़ी हेल्पफुल होता है। अगर आपके टंग पे कोई भी बैक्टीरिया जम जाते हैं जिसकी वजह से आपके मुंह से स्मेल आती है, तो अगर आप रेगुलर दिन में दो बार माउथ वॉश यूज़ करते हो तो बैड ब्रीथ की प्रॉब्लम नहीं रहेगी। नेक्स्ट है केविटी से बचाता है। दिन में दो बार रेगुलर माउथ वॉश का यूज़ करते हो तो आपके मुंह में कोई भी, दांतों में जो सड़न होती है, केविटी होती है, उनसे ये जो माउथ वॉश है वो बचाता है। जनरली जब भी हम कुछ खाना खाते हैं तो वो हमारे दांतों में फंस जाता है और अगर अच्छे से वो नहीं निकलता है तो वहाँ पे हमारे केविटी डेवलप हो सकती है। लेकिन अगर आप माउथ वॉश का यूज़ करते हो तो वो वहाँ पे हमारा जो फूड है, खाना है, उसको स्टिक नहीं होने देगा दांतों के इनेमल पे, तो जिसकी वजह से वहाँ पे केविटी होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो माउथ वॉश आपको दांतों की केविटी या सड़न और डिके होने से, दांतों को डिके होने से बचाता है। नेक्स्ट है, अगर आप माउथ वॉश का इस्तेमाल करते हो तो ये आपकी जो गम डिजीजेज होती है, यानी कि मसूड़ों में कोई इन्फेक्शन होता है, पस फॉर्मेशन होती है, पायरिया की कोई प्रॉब्लम होती है, पेरियोडोंटाइटिस, पेरियोडोंटाइटिस होता है, गम डिसेशन होता है, तो उनमें भी काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। अगर आप इस माउथ वॉश यूज़ करते हो तो कुछ भी आपके गम, गम एरिया जो होता है, जिंजाइवल एरिया, वहाँ पे आपका खाना नहीं फंसेगा, वो घुल के उसके साथ निकल के बाहर आ जाएगा, तो वहाँ बैक्टीरिया फॉर्मेशन नहीं होएगी, जिसकी वजह से आपके मसूड़े हेल्दी रहेंगे।
इनके अलावा अगर आप माउथ वॉश का इस्तेमाल करते हो तो कुछ मुंह के कुछ इन्फेक्शंस होते हैं जैसे कि फंगल इन्फेक्शन, उनमें भी काफ़ी हेल्प हेल्प मिलती है। क्योंकि आप अगर रेगुलर इनको यूज़ करते हो, बहुत बार ऐसे होता है कि हम अच्छे से कहीं सफ़र कर रहे हैं तो हम ब्रश नहीं कर पाते हैं या टाइम नहीं मिलता या बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस आ जाती है कि हम थोड़ा मुँह का ध्यान नहीं रख सकते। तो अगर आप माउथ वॉश यूज़ करते हो तो आपकी बैक्टीरियल इन्फेक्शन अंदर जो बैक्टीरिया ग्रोथ होने वाली होती है वो नहीं होती है, तो आपका माउथ है वो फ्रेश रहेगा। अब जानते हैं माउथ वॉश के कुछ side effects. अगर किसी चीज़ के बेनिफिट्स हैं तो उनके side effects भी ज़रूर होते हैं। तो क्या-क्या side effects हो सकते हैं माउथ वॉश यूज़ करने के? माउथ वॉश जनरली बहुत सारे टाइप्स के आते हैं, यानी फ्लोराइडेटेड माउथ वॉश होते हैं और मेडिकेटेड होते हैं, होम मेड माउथ वॉश होते हैं, आयुर्वेदिक माउथ वॉश होते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के माउथ वॉशेज आते हैं। तो अगर आप माउथ वॉश को जैसे फ्लोराइड वाला जो माउथ वॉश है उसको ज़्यादा यूज़ करते हो, दो बार दो बार मैं बोलती हूँ कि जनरली आप दो बार यूज़ कीजिए, बट बहुत सारे लोग होते हैं उनको हैबिट होती है कि हमने कुछ भी खाया और माउथ वॉश यूज़ किया, तो उससे क्या होता है कि स्टेन आपके दांतों में स्टेन जमा होने लग जाते हैं, यानी आपका दांत का कलर है वो चेंज हो जाता है। तो माउथ वॉश को जितना लिमिट में यूज़ करें, किसी भी मेडिकेटेड चीज़ को लिमिट में यूज़ करना ही ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ करने से उसके side effects होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उससे दूसरे इफ़ेक्ट होने लग जाते हैं, मतलब उसके side effects होने लग जाते हैं। इसके अलावा क्या होता है कि माउथ वॉश अगर आप, बहुत सारे मार्केट में अल्कोहल वाले माउथ वॉश आते हैं, तो अगर वो वाले माउथ वॉश अगर आप यूज़ करते हो, कंटिन्यू ज़्यादा यूज़ करते हो, तो उससे क्या होएगा कि आपका जो माउथ है वो ड्राई होना शुरू हो जाता है, यानी आपके ड्राई माउथ की प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको माउथ वॉश को लिमिट में ही यूज़ करना चाहिए। तो ये कुछ side effects है। मेडिकेटेड चीज़ों को बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करनी चाहिए। आपको अपने जब भी यूज़ करो तो अपने डॉक्टर से एडवाइस लेना चाहिए कि आपके माउथ में कौन सी प्रॉब्लम है और कौन सा माउथ वॉश आपको यूज़ करना चाहिए। पहले उनके एडवाइस लेना है, फिर आपको माउथ वॉश यूज़ करना है। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। Thank you.